हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे malpua फूला फूला जालीदार। इस स्टाइल से बनाएंगे तो आपके भी सारे मालपुए फूले फूले बनेंगे। बिल्कुल आसान तरीके से बनाएंगे, खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा सभी को। देखिए malpua बिल्कुल फूला फूला जालीदार बना है। चलिए शुरू करते हैं कैसे बनाना है। एक बाउल में लेंगे एक छोटी कटोरी आटा, एक छोटी कटोरी maida, एक छोटी कटोरी सूजी और दो छोटी कटोरी मैं लूँगी चीनी। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा दूध डाल के मिलाते जाएंगे। दूध डालने से malpua जालीदार बनता है। दूध थोड़ा थोड़ा करके डालिए, एक साथ नहीं। दूध डाल के अच्छे से फेंट लेंगे। खूब ज़्यादा फेंटना है, ज़्यादा फेंटने से malpua फूला फूला बनेगा। अच्छे से फेंट गया है। अब तीस मिनट के लिए ढक्कन ढक के रख देंगे। तीस मिनट हो गए हैं, चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है और सूजी भी फूल गई है। एक बार फिर फेंट लेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छा बैटर तैयार हुआ है। बिल्कुल ऐसे ही बैटर चाहिए मालपुए के लिए। गैस पे पैन कढ़ाई चढ़ा है, तेल डाला है, तेल को अच्छे से गर्म किया है मैंने। अब चम्मच से थोड़ा थोड़ा करके डाल देंगे मालपुए को मीडियम फ्लेम पे। Malpua को तलने के लिए रिफाइंड तेल या घी का इस्तेमाल कीजिएगा, सरसों का तेल बिल्कुल ना लीजिएगा, इससे टेस्ट अच्छा नहीं आता है। थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। एक साइड फ्राई हो जाए उसके बाद पलट लेंगे।
ये देखिए सारे मालपुए फूले फूले और जालीदार बने हैं। फ्राई हो गया है, प्लेट में निकालेंगे। इसी तरीके से और भी मालपुए को फ्राई कर लेंगे। इस स्टाइल से बनाएंगे तो सारे मालपुए फूले फूले बनेंगे। ये देखिए सारे के सारे मालपुए फूले बने हैं। ज़्यादातर लोगों के मालपुए फूले नहीं बनते हैं और चिपक जाते हैं। इस स्टाइल से बनाएंगे तो सारे मालपुए फूले बनेंगे और चिपकेंगे भी नहीं। ये देखिए बहुत ही टेस्टी बना है, जालीदार बना है। अगर आपको मालपुए की रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, कमेंट्स और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।